दुनिया की सबसे उची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चाम लगया है एक साथ दो सो परवत रोही आठ हजार साथ सो नबे मीटर की उचाई पर साउथ समिट और हिलेरी स्टॉप पर पहुच गए आठ हजार आठ सो अर्टिस मीटर वाली माउंट एवरेस्ट यहां से दो सो फीट की दुरी पर है भीट जबा होने के कारण यहां बर्फ आएक हिस्सा तूड़ गया इस दोरान छे परवत रोही भी वहां फस गए हलाकि इनमें से चार लोग रसी के सहारे वापस उपर आने में काव्याब रहे वही दो परवत रोही हजारों फीट नीचे गिर कर बर्फ में दब गए है घटना 21 माई की है जिसका वीडियो अब सामने आया है वही चार दिन से बर्फ में फसे होने के बाद दोनों परवत रोहीयों की मौत की आशंका जताई गई है नेपाल की टूरिजम अधिकारियों ने बताया कि दोनों लोग पंद्रा परवत रोहीयों के ग्रुप का हिस्सा थे जो एवरिस की चढ़ाई कर रहे थे बर्फ का एक हिस्सा तूटने से वे साउथ समित की तरफ गिरे इसे पहाडी का डेट जोन कहा जाता है जहां उक्सीजन लेवल बेहत कम होता है